हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma जी की विद आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको क्रमचय, संचयन, प्रायिकता के सवाल लेके आई हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर शिफ्ट में ये यहाँ से पाँच या छः क्वेश्चन पूछे ही जा रहे हैं अलग अलग तरीके से। तो मैं हर तरीके का क्वेश्चन लेके आई हूँ आपके लिए। हर तरीके के जिस जिस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप उनको बहुत अच्छे से कर लीजिए और अपने नंबर को पक्के कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये कुछ सूत्र लिए हैं, ये सूत्र याद रखिएगा। देखो क्वेश्चन में यही आता है कि किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता समझाइए। तो किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता, इसको हम बोलते हैं पीई। इसका सूत्र होता है एन ई बटे एन एस। क्या होता है? एन ई बटे एन एस। ये जो एन एस होता है, ये एन एस का मतलब होता है टोटल जितने परिणाम हैं, टोटल जितने भी परिणाम हैं वो नीचे आ जाते हैं और जितना भी पूछा हो, जैसे कि टोटल छः बॉल हैं आपके पास और उनमें दो लाल हैं, दो काली हैं और दो सफ़ेद हैं, और आपसे पूछें कि लाल बॉल निकालने की प्रायिकता बताओ, तो टोटल कितनी है? छः है, तो छः नीचे आ जाएगा। और लाल बॉल को निकालने की प्रायिकता निकालनी है तो लाल कितनी है? दो है, तो दो ऊपर आ जाएगा। दो एक कम दो, दो तीन छः, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? एक बटा तीन। तो इस प्रकार से आप प्रायिकता को निकालते हैं। तो सूत्र याद रखिएगा, P E equal to N E upon N S. यहाँ पी ई बराबर क्या होता है? यहाँ पी ई बराबर होता है घटना की प्रायिकता, और एन ई बराबर आवश्यक परिणामों की कुल संख्या, और एन एस बराबर संभावित परिणामों की कुल संख्या। अब हम क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, पहला लिखा है शब्द डिस्ट्रीब्यूशन से यादृच्छिक एक अक्षर चुना जाता है, टी के अलावा अन्य अक्षर प्राप्त होने की प्रायिकता बताइए। डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन जो है वहाँ से एक अक्षर चुन लिया जाता है। अब वो जो अक्षर है वो क्या हो सकता है, टी को हटा के बताओ, है ना। सबसे पहले हम इन ऐसे सवालों में क्या करते हैं, इस डिस्ट्रीब्यूशन में टू टोटल नंबर को काउंट कर लेते हैं, ये कितने हैं। तो काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो टोटल कितने हैं? बारह हैं। ठीक है, अब वो बोल रहे हैं इसमें टी को अगर हम हटा दें, टी के अलावा, तो टी कितने हैं यहाँ पे? एक और दो। अब जब बारह में से दो हटा देंगे तो कितना बचेगा? दस। अब ये दोनों फैक्ट याद रखिएगा, मैं आपको बताती हूँ उसको इस, इस प्रकार के सवालों को कैसे करते हैं। अभीष्ट प्रायिकता, ये जो प्रायिकता होती है, ये इसको ये फॉर्मूला होता है कि जो तो जितना भी टोटल होता है, जैसे कि यहाँ पे टोटल कितना है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व नीचे आ जाएगा। अब कितने निकालना है इसमें से, टी के अलावा एक अक्षर निकालना है, तो टी बारह और सी ए एक आ जाएगा। ऊपर क्या आ जाएगा, कितने अक्षर कितने अक्षर निकालना है टी के अलावा, टी नहीं होंगे तो कितने बचेंगे दस, और दस में से कितने निकालना है एक, तो टेन सी वन आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये टेन सी वन और ट्वेल्व सी वन आ जाएगा। टेन सी वन को कैसे हल करेंगे, क्योंकि एक एक निकालना है इसलिए एक का गुणा किया है, तो दस गुणित एक कर लेंगे। नीचे भी बारह सी वन है तो नीचे भी बारह गुणित एक कर लेंगे।
तो क्या हो जाएगा ये दस और ये बारह, तो दस बटे बारह हो जाएगा, दो पंजे दस हो जाएगा और दो इचिंग बारह, तो पाँच बटा छः आपका आंसर आ जाएगा। टोटल नंबर जो है कितना है बारह, बारह में से भी कितना निकालना है, टोटल में से एक ही निकालना है। ऊपर दिया है जो संभावित परिणाम है, परिणाम दस है क्योंकि टी दो टी को नहीं निकालना है तो टेन आ जाएगा और टेन सी वन, और इस प्रकार से उन दोनों को हल कर लेंगे। आगे और समझिए और अच्छे से आ जाएगा, क्लियर होता जाएगा। शब्द ट्रांजिस्टर के अक्षरों में एक अक्षर यादृच्छा से यादृच्छिकता से चयनित किया गया है, चयनित अक्षर एक व्यंजन है, उसकी प्रायिकता बताइए। देखो ट्रांजिस्टर में कुछ, कुछ कितने शब्द हैं, पहले ट्रांजिस्टर में कुछ शब्द देखिए कितने शब्द हैं ट्रांजिस्टर में। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कितने हैं, मतलब एन एस बराबर क्या है, दस है। अब वो बोल रहे हैं कि ऐसे चयनित करना है आपको यादृच्छिकता से, ऐसे चयन करना है कि चयनित अक्षर एक व्यंजन हो। अब इस जो ट्रांजिस्टर में से स्वर हटा दो और व्यंजन देखो, तो स्वर कितने हैं, एक हो गया ए, एक हो गया आई और एक हो गया ओ, तो ए आई ओ हो गया, तो ये तीन हट गए। टोटल दस थे तो बचे कितने अब, तीन हट घट गए तो कितने बचे, सात बचे। तो ये जो ट्रांजिस्टर में से हमने जब उसको बॉबल को हटा दिया तो व्यंजन कितने बचे, ये T R N S S T R, मतलब कुल कितने बचे, सात। अब टोटल कितने थे पूरे ट्रांजिस्टर में, कितने थे, दस, बचे कितने हैं बॉबल निकाल के, सात, तो आंसर क्या हो जाएगा, सात बटे दस। ऐसे आपको हल करना है। अगला है एस नौ नौ पी टू का मान निकालिए। इन वाले सवालों में क्या करते हैं, देखो जैसे कि नौ पी टू मतलब इसका मतलब होता है कि नौ कुल परिणाम में से आपने दो निकाल लिए हैं। तो अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, ऊपर नौ है, नौ पी टू है, ऊपर क्या है नौ, तो आपने ऊपर नौ लिख लिया। नीचे जो दो होता है उसको ऊपर वाले में से माइनस कर लेते हैं, मतलब ये फॉर्मूला होता है एनपीआर का, ऊपर जो लिखा होता है नीचे वाले से उसको माइनस कर लेते हैं। तो ऊपर रूट नौ है, नौ में से मैं दो को माइनस कर लिया। अब क्या है कि चूंकि यहाँ पर क्या है दो है, दो है, तो हम नौ को दो बार, नौ को उल्टा दो बार लिख लेते हैं, नौ आठ और सात ऐसे। तो यहाँ पे नौ को हमने लिखा है नौ आठ उल्टा गया तो रूट सात आ गया, नीचे भी रूट सात है। रूट सात हमने इसलिए लिखा है नीचे, ऊपर रूट सात इसलिए लिखा है कि ताकि ये और ये दोनों आपस में कट जाएं। तो नौ आठ कितना हो जाएगा यहाँ पे बहत्तर। इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगला है यदि बावन ताश के पत्तों में से एक पैक में सभी बादशाहों को हटा दिया गया। देखो ताश के पत्ते में हमेशा याद रखिएगा कि ताश के पत्ते की कुल संख्या होती है बावन, तो ताश के पत्ते कुल हो गए बावन। अब वो बोल रहे हैं इस पैक से सभी बादशाह को हटा दिया है, बादशाह हो या रानी हो इनकी संख्या कुल चार होती है। अब जब इस बादशाह में से चार, सॉरी इस पूरे ताश की गिड्डी में से जब चार बादशाह को हटा देंगे तो कुल पत्ते कितने बचेंगे, अड़तालीस बचेंगे। अब वो बोल रहा है एवं यादृच्छिकता से किसी एक पत्ते को चुना जाए तो चयनित पत्ता लाल और काला और लाल ला, काला और लाल और काला होगा, इसकी प्रायिकता कितनी है? तो ताश के पत्ते कितने हुए? बावन। बादशाह के कितने हैं? चार, जो हटा दिए तो अब कितने बचे हैं? अड़तालीस। अब आपको अड़तालीस में से ये प्रायिकता निकाल ली है, तो मतलब टोटल अब बावन नहीं होगा, टोटल नीचे अड़तालीस आएगा। तो ये आ गया क्या नीचे? अड़तालीस। अब वो बोल रहे हैं एक पत्ते में लाल काला नहीं हो सकता, मतलब दो रंग नहीं होते हैं, तो ये ऐसे अनुकूल पत्तों की संख्या जीरो है, जिसमें ना लाल होता ना काला होता, ऐसे पत्ते कितने हैं? जीरो हैं। तो क्या आ जाएगा? जीरो बटे अड़तालीस, जीरो में अड़तालीस भाग देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा? जीरो। इस प्रकार से ऐसे वाले प्रश्नों को ऐसे हल कर सकते हैं। ताश के कुल पत्ते बावन होते हैं, लेकिन पहले ही चार को निकाल दिया है तो टोटल अब नीचे अड़तालीस आएगा। ऐसे आपको नीचे वाले को सबसे पहले नीचे वाला अगर आपको पता होगा तो आप ऑटोमेटिकली जल्दी से भी आंसर दे पाओगे। अगला देखो, नीचे दी सारणी में हाल ही में शुभारंभ किए गए आम के जूसों के स्वाद के बारे में एक हज़ार लोगों की प्रतिक्रिया दी है। उत्तर है और ये लोगों की पसंद नापसंद अनिश्चित। लोगों की संख्या कितनी है? दो सौ पचहत्तर, पाँच सौ तीस और एक सौ पंचानवे। देखो सबसे पहले अब हमें टोटल संख्या निकालनी है। टोटल संख्या के लिए हम दो सौ पचहत्तर को दो सौ पचहत्तर, पाँच सौ तीस और एक सौ पंचानवे को प्लस करेंगे। इन तीनों को हम प्लस करेंगे तो हमारा टोटल वाला संख्या हमें पता चल जाएगा। और उनको फिर बताना है स्वाद वाली, स्वाद पसंद के कितने हैं इसमें? दो सौ पचहत्तर। तो दो सौ पचहत्तर बटे क्या हो जाएगा, इन तीनों को जोड़ने पे जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, पाँच और पाँच दस की जीरो, हासिल का एक, दस, ग्यारह, बारह, बारह और सात नौ, सॉरी बारह और सात उन्नीस, कैरी किया यहाँ पे वन, तो टू फाइव टू सेवन और टू नाइन। तो अब हम इसको देखेंगे यहाँ पे कि देखो इन इन तीनों को जोड़ने पर क्या आ रहा है। इन तीनों को जब आप जोड़ेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा एक हज़ार। जब आप इन तीनों को जोड़ोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, एक हज़ार आ जाएगा। इन तीनों को जोड़ने पर क्या आ जाएगा, एक हज़ार। तो आप एक हज़ार नीचे लिखोगे। अब वो बोल रहे हैं जो चीज़ पसंद हो, पसंद वाली प्रायिकता निकालनी है। तो पसंद कितने हैं, दो सौ पचहत्तर, तो दो सौ पचहत्तर बटे एक हज़ार आ जाएगा। टोटल नीचे आ जाएगा और जो पूछा है उन्होंने वो ऊपर आ जाएगा। अगला है, एक थैले में एक से तीन सफ़ेद गेंदें रखी हुई हैं, चार से दस तक संख्यात्मक लाल गेंदें रखी हुई हैं। इनमें से यादृच्छिक तरीके से एक गेंद को निकाला जाता है। सम संख्याओं वाली गेंद आने की प्रायिकता बताओ। जब ऐसे क्वेश्चन पूछे तो आप लिख लिया करो एक बार, एक से तीन और चार से दस, तो टोटल एक से दस तक लिख लो। तो लिखा तो एक दो तीन चार पाँच छः से लिख लिया। ए, अब उसमें एक से दस तक में क्या बोल रहे हैं, एक से तीन तक की सफ़ेद गेंद है, तो हमने एक से तीस तक को सफ़ेद नाम दे दिया और चार से दस तक को क्या दे दिया, लाल गेंद नाम दे दिया। अब उसमें लिखा है टोटल क्या, टोटल क्या है नीचे दस है।
यादृच्छिक तरीके से एक गेंद को निकाला जा रहा है, सम संख्याओं वाली लाल गेंद। देखो लाल गेंद की ये है पूरी चार से दस तक, इनमें सम संख्या कौन सी हो जाएगी? एक चार हो जाएगी, एक छः हो जाएगी, एक आठ हो जाएगी और एक दस, मतलब टोटल कितनी हो जाएंगी? एक दो तीन चार हो जाएंगी। तो बस हम ऊपर लिख देंगे चार और नीचे लिख देंगे दस, तो इन दोनों को काट देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्योंकि यहाँ पे एक एक गेंद निकालनी है इसलिए ये ऐसा कहीं ऐसा आ गया। अगर यहाँ पे दो दो गेंद निकालनी होती तो ये फिर ऐसा होता, चार गुणे तीन और दस गुणे आठ गुणे सात गुणे छः गुणे पाँच, ये जब तक जीरो नहीं आ जाता। इस प्रकार से इसको सॉल्व करते हैं। एक बॉक्स में चार दर्जन आम है, यदि छः आम सड़े हुए हैं तो एक अच्छा आम चुनने की प्रायिकता बताओ। चार दर्जन आम है मतलब एक दर्जन में बारह होते तो चार दर्जन में कितने होंगे? अड़तालीस, मतलब नीचे कितना जाएगा? अड़तालीस। अब वो बोल रहा है छः आम सड़े हुए, अड़तालीस में से छः घटा दो तो कितने आएगा? बयालीस आ जाएगा। बस बयालीस और अठारह को डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा छः सत्ते बयालीस, छः अड़तालीस, या और भी कुछ भाग दे सकते हो। दो दूनी चार, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो चौको आठ, तो क्या आ गया इक्कीस बटे चौबीस, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं। जब दो पासे एक साथ फेंके, देखो एक पासे में एक पासा जब फेंका जाता है तो नीचे हम लिखते हैं छः, क्योंकि टोटल अक्षर कितने होते हैं? छः होते हैं। जब दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं तो अलग अलग अंक आने की प्रायिकता छः तरीके से, एक एक बार जब पासा फेंका जाता है तो छः तरीके से अंक आ सकते हैं। इसी तरह जब दो बार पासा फेंका जाता है तो छः गुणे छः छत्तीस तरीके से आ, आ सकते हैं। तो कि नीचे कितना आ जाएगा? छत्तीस आ जाएगा। अब वो बोल रहे हैं कि किसी भी पासे पर दो के अलावा अन्य कोई संख्या आने की प्रायिकता, दो के अलावा, अब दो दो बार ही आएगा, अब दो दो बार ही आएगा, क्यों? दो पासे को फेंक रहे हैं तो दो बार ही आएगा, दो तो दो दो करके दो बार घट गया है, तो कैसे हल करेंगे? दो पासों पर दो के अलावा अन्य कोई संख्या कितनी आ सकती है? तो छत्तीस में से हम इसको दो को दो को घटाएंगे तो एक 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 चार एक पाँच एक छः, ये दो के अलावा हैं संख्याएं। देखो कुल कितनी बन रही हैं दो के अलावा, एक एक चार एक पाँच एक छः एक तीन पाँच तीन छः चार एक चार तीन चार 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 पाँच चार छः पाँच एक पाँच तीन पाँच चार पाँच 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 छः छः एक छः तीन छः चार छः पाँच और छः छः। तो इस प्रकार से कुल कितने अनुकूल बन रहे हैं? दो के अलावा पच्चीस बन रहे हैं, तो ऊपर पच्चीस लिख देंगे और नीचे छत्तीस लिख देंगे। मतलब किसी भी संख्या में यहाँ पे दो नहीं होना चाहिए।
दो के अलावा ही कोई संख्या होना चाहिए। तो वो कितने तरीके से बन रही हैं? दो के अलावा पच्चीस तरीके से बन रही हैं, तो पच्चीस बटे छत्तीस आपका आंसर आ जाएगा। अगला है, बावन ताश के पत्तों में से एक पैक से तीन पत्तों को निकाला जाता है। तो पहले बावन ताश के पत्ते मतलब कुल कितने हैं? बावन हैं। अब तीन लगातार हम निकाल रहे हैं, तीन जब लगातार निकालते हैं तो अलग अलग तरीके से सूत्र में फिट करते हैं। जैसे पहला पत्ता होगा इक्का, दूसरा निकाला बादशाह और तीसरा निकाला गुलाब। इसको सॉल्व कैसे करेंगे अभी प्रायिकता देखो, टोटल आ जाता है नीचे। पहले पहले बावन पत्ते थे तो बावन में से हमने एक निकाल दिया है ना। तो पहले पहले क्या निकाला है? बादशाह। देखो एक बार ये और पढ़ लो, एक बार मैं बता दूँ। पहला पत्ता इक्का है तो इक्के भी कितने होते हैं? चार। दूसरा कितना है? बादशाह। बादशाह भी कितने होते हैं? चार। और तीसरा क्या होता है? गुलाब। तो गुलाब भी कितने होते हैं? चार। इसे टोटल के साथ चार चार लेके चलेंगे। तो सबसे पहले वो पहला देखते हैं, चार निकाला हमने टोटल में से, चार निकाले, टोटल कितना था? बावन। इसके अलावा फिर हमने क्या किया, अब जब यहाँ से बावन में से एक निकाल चुके हैं तो अब पत्ते कितने बचेंगे? इक्यावन बचेंगे। तो इक्यावन सी वन, ऊपर वही सी वन चार आएगा। फिर अब जब इक्यावन में से भी एक निकल गया तो अब कितने बचेंगे? पचास बचेंगे। ऊपर कितना जाएगा? यही चार आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, चूँकि एक एक निकाला है तो ये ऐसा का ही ऐसा आ जाएगा, ऊपर भी चार का चार आ जाएगा, चार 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 ऊपर आ जाएगा, बावन इक्यावन पचास नीचे आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि शब्द एब्रिज के अक्षरों को व्यवस्थित किया जाए तो सभी स्वरों के एक साथ ना आने की प्रायिकता कितनी होगी? सबसे पहले इसमें देखो कुल लेटर कितने हैं, एब्रिज कितने लेटर हैं एब्रिज, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लेटर दिख रहे हैं तो सपोज करो यही आंसर होगा, क्योंकि नीचे क्या है, जितना भी टोटल होता है वो नीचे आ जाता है। यहाँ पे इन चारों ऑप्शनों में इसी में ही सात आ रहा है तो यही सात हो जाएगा। उसको फिर भी सॉल्व करके देख लो। इस शब्द में कुल कितने लेटर हैं? सात है, जिसमें से तीन स्वर तथा चार अक्षर व्यंजन है। इन्हें अलग अलग क्रमों में रखा जाएगा तो सात में से एक बार प्रायिकता है कि सभी स्वर एक साथ आए अतः इनके साथ न आने की प्रायिकता है छः बटे सात। इसलिए है कि सात तरीकों से है, मतलब सात बटे सात अक्षर हैं और सात तरीकों से इसको लिख सकते हैं। अब वो बोल रहे हैं एक साथ स्वर ना आए तो एक बार आने की होती तो हम निकालते, लेकिन ना आने की है तो हम क्या करेंगे, सात में से एक माइनस करेंगे तो कितना जाएगा, छः बटा सात आ जाएगा। एक डिब्बे में अट्ठाईस चॉकलेट हैं, इसमें से कुछ मिंट चॉकलेट अन्य सफ़ेद चॉकलेट हैं। यदि यादृच्छिकता से एक मिंट चॉकलेट के चुनने की प्रायिकता एक बटा चार है तो सफ़ेद चॉकलेट की संख्या क्या है? देखो पहले से ही उन्होंने एक बटा चार प्रायिकता दे दी इस क्वेश्चन में, तो क्या करेंगे, कुल चॉकलेट कितनी है? कुल चॉकलेट हमने माना अट्ठाईस है। अब सफ़ेद चॉकलेट आपने मान लिया एक्स, सफ़ेद चॉकलेट अट्ठाईस में से एक्स माइनस कर लिया, तो कुल चॉकलेट एक्स है तो सफ़ेद चॉकलेट कितनी हो जाएंगी? अट्ठाईस माइनस एक्स हो जाएंगी। अनुकूल परिणाम माना आपने एक्स है, इसलिए यहाँ पे सफ़ेद चॉकलेट में से अट्ठाईस में से हमने एक्स माइनस कर लिया। प्रायिकता क्या होता है? अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। अब प्रायिकता उन्होंने आपको ऊपर दी है एक बटा चार प्रायिकता। देखो ऊपर उन्होंने दिया है आपको कि यदि यादृच्छिकता से एक मिंट चॉकलेट के चुने की प्रायिकता एक बटा चार हो, तो उन्होंने आपको प्रायिकता एक बटा चार दी है। अनुकूल परिणाम आपने एक्स माना है, कुल परिणाम कितना है? अट्ठाईस। तो इससे आंसर आ जाएगा चार का एक्स में गुणा अट्ठाईस का एक में गुणा, चार एक्स बराबर अट्ठाईस आ जाएगा और एक्स का मान निकालेंगे तो सात आंसर आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू सात आई, हमने ऊपर सफ़ेद चॉकलेट क्या मानी थी? अट्ठाईस माइनस एक्स मानी थी, तो अट्ठाईस में से सात माइनस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा? इक्कीस आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक थैले में लाल चार लाल पाँच काले तथा छः सफ़ेद गेंद है, मतलब टोटल कितने हैं? पाँच चार नौ, नौ और छः पंद्रह। देखो इन दोनों में से आपका आंसर हो सकता है अगर आप सोचेंगे तो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कट भी जाते हैं आंसर, तो फिर ये नीचे वाला अपना आंसर नहीं होता है। सॉल्व करके देखते हैं। एक थैले में चार लाल पाँच, चार और पाँच और छः कितने हुए? छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह। यदि थैले में से एक गेंद निकल जा निकाला जाता है तो क्या प्रायिकता की एक काला है? काले कितने हैं? पाँच हैं और टोटल कितने हैं? पंद्रह हैं। तो पाँच एक कम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तो कितना हो जाएगा? एक बटा तीन। क्या प्रायिकता की है काला हो? काली गेंद कितनी है? पाँच है, तो पाँच ऊपर आ जाएगा। टोटल कितनी है? पाँच चार नौ छः पंद्रह, तो कितनी हो जाएंगी? पंद्रह। पाँच एक कम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, एक बटा तीन आंसर आ जाएगा। एक पासे को ऐसा फेंका जाता है कि प्राप्त संख्या सम संख्या है, इसकी प्रायिकता ज्ञात करो। तो पासे में कुल संभव संख्या कितनी होती है? छः। मतलब एक पासे को कितनी तरीके से कर सकते हैं? छः। तो कुल सम संख्या होने की, अंक प्राप्त होने की क्या प्रायिकता होती है? एक दो तीन चार पाँच छः होती है। सम होते हैं दो चार छः, मतलब कितना होता है? तीन। तो प्रायिकता बराबर क्या हो जाएगी? तीन बटे में क्या आ जाएगा? टोटल छः, तो एक बटा दो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो एक बटा दो आंसर आ जाएगा। अंग्रेजी शब्दावली में छब्बीस वर्ण हैं, वर्णों के समुच्चय से एक स्वर के चयन होने की प्रायिकता बताओ। टोटल कितने हैं? छब्बीस हैं। छब्बीस में से इस वर्णों के समुच्चय एक स्वर के चयन होने की, स्वर कितने हैं? ए ई आई ओ यू, मतलब स्वर कितने हैं टोटल? पाँच हैं, तो इसलिए यहाँ पे ऊपर क्या आ गया? पाँच। तो पाँच बटे छब्बीस आपका आंसर हो जाएगा। अगला है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। कमेंट मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, कमेंट जरूर किया कीजिए। कमेंट से ही मुझे पता रहता है कि कौन-कौन मेरे वीडियोस देख रहे हैं। इसके अलावा ये मेरी इंस्टा आईडी है, इंस्टा को भी सॉल्व, इंस्टा को भी फॉलो कर लीजिएगा, akanksha one nine five seven ये मेरी इंस्टा आईडी है, इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा और इंस्टा पे मुझे फॉलो करके मैसेज भी कीजिएगा।
आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन इंस्टा पे डालोगे आप इंस्टाग्राम पे तो मैं आपको मिल जाऊंगी। साथ में फेसबुक पे भी आप मुझे फेसबुक ग्रुप पे भी सर्च कर सकते हो G.k with akanksha नाम से। व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हो। व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ट्राइंगल में से एक अक्षर चुना गया है, क्या प्रायिकता कि वह एक व्यंजक है? सबसे पहले देखो ट्राइंगल में शब्द कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मतलब टोटल कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। मतलब आपका इन दोनों तीनों में से आंसर हो सकता है जिसके नीचे आठ है। क्या प्रायिकता एक व्यंजक है, मतलब व्यंजन आया है इसमें, तो व्यंजन में से आप क्या देखो इसमें क्या क्या स्वर दिख रहा है, आई और ए और ई, मतलब आठ में से तीन क्या दिख रहे हैं आपको, स्वर दिख रहे हैं। तो आठ में से तीन माइनस करेंगे तो कितना जाएगा, पाँच, तो पाँच आ जाएगा ऊपर। टोटल कितने आ रहे हैं, आठ, तो पाँच बटे आठ आंसर आ जाएगा। ट्राइंगल शब्द में अक्षर कितने हैं, आठ, शब्द में व्यंजनों की संख्या कितनी है, पाँच, तो आठ व्यंजन की संख्या क्योंकि तीन स्वर हैं तो आठ में से तीन माइनस हो गए तो व्यंजन कितने बचे, पाँच, तो पाँच बटे आठ आपका आंसर आ जाएगा। अंग्रेजी वर्णमाला में एक स्वर के चयन होने की संभावना कितनी है, अंग्रेजी वर्णमाला में शब्द कितने होते हैं, टोटल छब्बीस, और स्वर कितने होते हैं, पाँच, तो आंसर क्या आ जाएगा, पाँच बटा छब्बीस। एक पासे के फेंकने पर चार ना आने की कितनी संभावना है, एक पासा फेंका है, पासा में कुल अक्षर कितने होते हैं, छः। अब छः में कौन कौन से होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। अब वो बोल रहे हैं चार ना आने की प्रायिकता, मतलब चार अगर हम नहीं करेंगे तो क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच, मतलब कुल कितने अक्षर आएंगे, पाँच, तो पाँच ऊपर आ जाएगा, तो आपका यही आंसर हो जाएगा पाँच बटा छः। बावन बंडल के, बावन पत्तों के बंडल में से दो पत्ते निकाले जाते हैं, इसमें कि क्या प्रायिकता है कि वो बादशाह होंगे। तो वो दो निकाले जाते हैं, मतलब दो पत्ते निकाले जाते हैं। बादशाह के टोटल कितने होते हैं, चार होते हैं, तो चार में से कितने निकालने की बोल रहा है, वो दो निकालने की बोल रहा है। तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे, देखो इस प्रकार के क्वेश्चन में देखो चार में से आपको कितना निकालना है, दो, प्लस टोटल में से भी कितने निकालना है, दो। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, चार इंटू दो है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, चार इंटू तीन, क्योंकि दो बार है, नीचे क्या है बावन को है तो बावन इंटू हो जाएगा ये इक्यावन, और ये हो जाएगा ऐसा। अब इसको आप सॉल्व कर दोगे, जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे पूरी, ऊपर क्या करते हैं, ऊपर ये चार और दो है तो अपन ऐसे सॉल्व ऐसे निकालते हैं चार को कि जब तक एक नहीं आ जाए आप इंटू करते रहते हैं, और नीचे को क्या करते हैं, दो बार है तो केवल उल्टी गिनती दो बार कर लेते हैं, बावन गुणित इक्यावन ऐसे कर लेते हैं। तो चार गुणित तीन गुणित दो गुणित एक हो जाएगा और नीचे बावन गुणित इक्यावन हो जाएगा। सॉल्व कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, एक पासा फेंका जाता है, छः से बड़ी अंक आने की संख्या बताइए। छः से बड़ी संख्या तो आ ही नहीं सकती ना, क्योंकि एक पासे में छः ही होता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः से ज़्यादा तो पासा में आपने सांप सीढ़ी वगैरह खेली होगी पासे की, तो छः से ज़्यादा तो होता ही नहीं है। कितना होता है? जीरो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रायिकता जीरो। शब्द कुमार के अक्षर को कितनी तरह से क्रमबद्ध कर सकते हैं? देखो इस तरह का क्वेश्चन में क्या करते हैं, कुमार में कितने अक्षर हैं? पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच को आप अलग इस तरह लिख सकते हैं उल्टी गिनती करके, पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, पाँच चौको बीस और तीन दूनी छः, तो कितना हो जाएगा? दो छिंग बारह, तो कितना हो जाएगा? एक सौ बीस, एक सौ बीस आपका आंसर आ जाएगा। जितने अक्षर होते हैं उनको उल्टा गुणा कर लेते हैं। पाँच अक्षर हैं तो पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, इसका बस गुणा कर लेंगे, गुणा करके कितना आ रहा है? एक सौ बीस आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शब्द विजेंद्र के अक्षर को कितने प्रकार से, फ्रेंड्स इसका सब लोग आंसर मुझे कमेंट में दीजिएगा। विजेंद्र, विजेंद्र में कितने अक्षर हैं देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ अक्षर हैं। आठ अक्षर को किस तरह से आप सॉल्व कर, जैसा मैंने लास्ट ऊपर वाला वीडियो बनाया है वैसा ही इन चारों में से ऑप्शन देख लीजिए और इनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अगला है, मोहन के अक्षरों में तीन अक्षरों को कितनी तरीके से बना सकते हैं। मोहन, मोहन के अक्षरों में से तीन अक्षरों को, ऊपर हम पढ़ रहे थे कुल कितने अक्षर, यहाँ पर कुल तीन अक्षरों को, तो सबसे पहले मोहन के टोटल अक्षर देख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच नीचे आ जाएगा, मतलब पाँच में से आपको कितना करना है, तीन, तीन अक्षर निकालना है, और यहाँ पे भी तीन। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो मोहन, मोहन में पांच विभिन्न अक्षर हैं, मोहन टोटल कितने हैं पाँच, तो ऊपर लिखा पाँच, उसमें से आपको पाँच तीन निकालना है, तो पाँच में से तीन गए कितने बचेंगे, दो बचेंगे। अब ऊपर इसको सॉल्व कर लेंगे तो पाँच गुणे चार गुणे तीन, इसको सॉल्व कर लेंगे तो आंसर कितना जाएगा, साठ आ जाएगा। फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। फ्रेंड्स ये मेरे प्रीलिम्स का पैकेज है, अगर प्रीलिम्स की आप तैयारी कर रहे हैं तब हमारे ये बहुत अच्छा शानदार नोट्स ले सकते हैं, साथ में इसके ग्रुप भी मिलेगा जहां आपकी तैयारी कराई जाएगी। साथ में आप हमारी करंट अफेयर्स की प्रश्नोत्तरी भी ले सकते हैं, मध्य प्रदेश करंट की प्रश्नोत्तरी भी ले सकते हैं, आयोग की प्रश्नोत्तरी भी ले सकते हैं, और ये प्रबंधन की बुकलेट है नब्बे रुपये की। तो अगर आप ये कोई भी नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। ऐसे ही और वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.